हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे से होंगे। दोस्तों, अगर आप Al Rajhi Bank application use करते होंगे तो आपको पता ही होगा कि अभी Al Rajhi Bank application update होने के बाद इसमें बहुत कुछ चेंज हो गया है, इसका इंटरफेस चेंज हो गया है और इसका बैंकिंग प्रोसेस भी चेंज हो गया है। तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि इस नए Al Rajhi Bank application में आप न्यू BENEFICIARY को कैसे ऐड करिएगा और BENEFICIARY ऐड करने के बाद आप उसे पैसा कैसे ट्रांसफ़र करिएगा। इसके लिए आपको बैंक जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप मोबाइल से ही न्यू BENEFICIARY ऐड करके आप उसे पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो चलिए और देरी नहीं करते हैं, शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, share करें और आगे भी इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव यूज़फुल वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से subscribe कर लें। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अभी मैं Al Rajhi Bank application login कर लेता हूँ। एप्लीकेशन लॉगिन होने के बाद इंटरनेशनल बैंक BENEFICIARY को ऐड करने के लिए आपको यहाँ ट्रांसफ़र पर क्लिक करना है। अब यहाँ न्यू BENEFICIARY पर क्लिक करें। अभी आपको इंटरनेशनल ट्रांसफ़र करना है तो इसके लिए आप इंटरनेशनल BENEFICIARY को सेलेक्ट कर लें। अब आपको यहाँ पर अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना, आप जहाँ पर इंटरनेशनल ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद करेंसी पर क्लिक करें तो यहाँ पर मैं इंडियन रुपीज़ को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसी तरह से आपको भी अपना कंट्री का करेंसी सेलेक्ट कर लेना है। अब इसके बाद बैंक अकाउंट पर क्लिक करें। इसके बाद ट्रांसफ़र थ्रू पर क्लिक करके यहाँ पर आप बैंक सेलेक्ट कर लें। अब दोस्तों, आप जिस बैंक में पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उस बैंक को सेलेक्ट कर लें। जैसे मैं यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब इसके बाद नीचे यहाँ बैंक अकाउंट के ऑप्शंस को सेलेक्ट कर लें। अब इसके बाद बैंक ब्रांच पर क्लिक करें। दोस्तों, यहाँ पर आपको अपना बैंक ब्रांच को सेलेक्ट कर लेना। अगर आपका ब्रांच देखने को नहीं मिलता है तो आप अपने शहर, अपने सिटी का मेन ब्रांच को भी सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दें। अब यहाँ पर आपको BENEFICIARY का फर्स्ट नेम और फैमिली नेम में उसका लास्ट नेम इंटर करना है। इसके बाद उसका नेशनलिटी, उसका अकाउंट नंबर सही सही इंटर कर दें और इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दें। डिटेल्स को एक बार अच्छे से चेक कर लें। चेक करने के बाद कंफर्म पर क्लिक कर दें। अब दोस्तों, आपको BENEFICIARY को एक्टिवेट करने के लिए अब आपको यहाँ पर कॉल मी नाउ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके पास में Al Rajhi Bank कस्टमर केयर की तरफ से कॉल आएगा इस तरह से, तो आपको कॉल रिसीव करना है।
कॉल में आपसे BENEFICIARY एक्टिवेट करने के लिए जो नंबर प्रेस करने के लिए कहा जाएगा आपको उस नंबर को प्रेस कर देना है। जैसे मुझे BENEFICIARY एक्टिवेट करने के लिए चार नंबर प्रेस करने के लिए कहा गया तो मैं यहाँ पर चार नंबर प्रेस कर देता हूँ और इसके बाद कॉल ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जाएगा और आपका BENEFICIARY सक्सेसफुल ऐड हो जाएगा। अब आप चाहे तो इसे पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। I hope दोस्तों अभी आप समझ गए होंगे कि न्यू Al Rajhi Bank application में BENEFICIARY कैसे ऐड करिएगा। आज के वीडियो में इतने हैं दोस्तों। अगर आपके मन में कोई डाउट है, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपका कमेंट का जितना जल्दी हो सकेगा रिप्लाई करूंगा। और हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें आगे इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव यूजफुल वीडियो देखने के लिए। तो चलिए जल्दी मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.